तो दोस्तों यहां पर काफी दिन हो चुके थे भाई PC बिल्ट से रिलेटेड हमने कुछ भी मालवाल नहीं फिलाया था तो आज यार तबाही मचाते हैं डिर्क पीसी बिल्ट पर आते हैं यास भाई आज हम लोग यह कंप्लेटली PC बिल्ट करने वाले टोटली और यह PC अर मेरे पास पहले से अभाई यह एक चीपेस PC है तो आंसर है बिल्कुल हां और साथ ही साथ बाई लोग यह भी पूसते हैं गेमिंग कर सकते हैं उसका भी आंसर ही यह हां ही मैं तो आज इसके ऊपर टोटली बात करने वाले काफी कुछ इससे रिलेटेड चीज आपको बता हूँ PC बिल्टी करने वाले एक चीप रेंज में अगर आप गेमिंग PC चाहते हो ना गेमिंग PC का मतलब आप समझ रहे हो ना भाई जिस पर आप गेम्स खेल पहो यह नहीं कि आपने PC बना दिया, गेम डाउनलोड होगी, इंस्टॉल होगी, चल रही है पर लैक कर रही है वो वाला scenario नहीं होने वाला है, तो चलते हैं फर्दर मूव करते हैं स्वागत आप सभी का एक और ब्रैंड वीडियो में है, सबसे पहले तो देखो यार मैं आपको इस PC का थोड़ा यार ग्राफिक कार्ड के हम लोग इस पर यूज कर पाएंगे, तो यूज तो कर सकते हो पर यार यहार यहां पर बिल्ट जो कर रहे है PC, यह 25,000 का है तो इतने में तो भाई एक अच्छा खासा अगर ग्राफिक कार्ड अब लेने भी जाते हो ना, तो उसके भी रेंज इतने तक में ही है तो यार बिल्कुल हम यहाँ पर अभी तो graphic card यूज नहीं कर रहे हैं अभी integrated graphics जो है ना उस पर कर रहे हैं पर हां वो भी इतने capable है ना कि आपको अच्छी gaming करा देंगे graphic card के लिए चाहिए तो अलग PC built हमने कर रखा है जो main PC है मेरा वो आप देख सकते हो i button पर और experiment भी कर रहे हैं वो भी आपको i button पर मिल जाएंगी अभी normal यार इस PC की बात कर लेते हैं medium हैं बहुत साई PC है भाई future में आगर पैसे हुए है तो भाई फिर लगा लेना यार बिल्कुल समझ रहे हो आप यह graphic card की बात होगी ठीक है तो अब यह further move करते हैं सबसे पहले तो देखो इसके प्रोसेसर बता देता हूं तो अभी यार इसके अंदर जो प्रोसेसर लग रखा है कोई और नी भाई राइजन 2200 जी उसकर रहा हूं अब काफी लोग बोलते है यह प्रोसेसर क्यों यार लेटस जेनरेशन पे बिल्टेड है वैसे तो 5000 सीरीज भी आ गई है पर वह थोड़ी महंगी हो जाती है तो यह दुनों जीगा है ना 2200 जी और 3200 जी यह मस्त है इस पॉइंट पे मेरे हिसाब से तो आप इस पे जा सकते हो और इससे बहतरीन अगर आपको यह अपने साइट जहां पे आप ले रहे हो यह वैसे तो डिस्रिप्शन में आपको समका लिंक मिल जाएगा वहां से भी आप ले सकते हो पर वह मैं प्रैफर करूँगा यहां पर 3200 जी यह जाद अच्छा रहेगा बाग यह प्रोसेसर बताओ तो चार कूर का यह आपका प्रोसेसर आ जाता है 3.7 GHz पे बिल्कुल रॉकिंग ड्रोल आपकी यह पर्फोर्मेंस गिडी करा देगा एडिटिंग हो गई, गेमिंग हो गई, साथ ही साथ भाई, विग आस ग्राफिक साथ है इन बिल्ट भाई, तो उससे क्या होता है भाई, गेमिंग यह बिल्कुल फ्लेक्सिबल आप राम से कर सकते हो कि फर्दर मूफ करते हैं तो भाई, यहां पर यहां पर मधरबोर्ड यूस करा है, यास भाई, नन अदर दन, यास, MSI B450 Pro VDH Max अब भाई, यह मधरबोर्ड की यार, क्या ही बात करूँ, अगर आप 5000 series के भी लेते हो ना, G series के प्रोसेसर या कोई भी, तो यह अराम से capable है रहनी के, बस BIOS का update का थोड़ा मामला आ जाता है, बाकि यार, सबसे एची बात मेरे को पता है, इसके अंदर क्या लगी, 4 RAM की slot मि मिल जाता है, और क्या amazing है, DRM section भाई, इसका top launch मिल जाता है, साथ ही साथ भाई, M.2, NVMe, SSD भी लगा सकते हो, 4 RAM लगा सकते हो, उन्हें भी overclock कर सकते हो, और प्रोसेसर तो भाई, बिल्कुल supported है, तो मेरे हिसाब से, यह motherboard best रहते है, इस pricing मेरे हिसाब से, जितना मैंने अभी त बात कर लेते, cabinet पर ज्यादा चोइस हाप करो नहीं, अगर आपको बजट में रहना है, तो आप सस्ते cabinet में भी जा सकते हो, यह मैंने थोड़ा fancy look में चला गया हूँ, तो यह आर N-tech की तरफ से, बहुत सार इनके cabinet आते, यह वाले कर लिंक दे दूँगा, डिस्क्रिशन में, यह आपकी मर्जी पर, cabinet पर जितना चाहू उतने पैसे लगाओगे, उतना बैतरी नहीं आएगा, आने को यह 10,000 के भी आते है, वो आपके budget पर totally depend करता है, आपको यह खुबसूरती चाहिए, RGB वी चाहिए, यह तो अलग-अलग cabinet आपको मिल जाते है, वैसे यह जो मैंने यह यह उसके रहा है, यह बिल्कुल, भाई, hard drive अभी के लिए तो कर लिया है, पर मैं आपको prefer करूंगा, SSD यूस करो, और यह फिर साथ में दोनों का combination भी रख सकते है, दोनों preferable रहे का, SSD से तो भाई देखो, speed बनती है, इस पर हमने काफी बर बाद कर रखी, तो हमेशा से preferable र अभी के लिए एक ही लगाते है, यह भी आपको 3000 के हसपास मिल जाती है, XPG की, मजदार गुंटागिरी के साथ, भाई, बागी दोस्तों, last component, अगर major बात करोगे, तो यह power supply, देखो power supply, तो मैं आपको prefer करूंगा, Corsair का ही लेना, बहुत अच्छा रहता है, अभी recently पता है, म ग्राफिक कार्ड यह सब लगाओगे, तो थोड़ा इंपोर्टेंट हो जाते है, तो यह कोर्सर की तरफ जा सकते हो, वैसे तो भाई, इसके अंदर 450 वाट लगे, काफी है बागी आप यह चाहो, तो और भी यह जा सकते हो, समझ रहो ना, इससे जादा वाट में चाहिए, तो वो भी आप यह carry on कर सकते हो, पर इतनी है capable, at the end भाई, keyboard और mouse में बोलोगे, तो आपकी choice पे, totally depend है, 1200 में आप pack भी ले सकते हो, जैसे यह mechanical keyboard है, 2000 का, तो ऐसे बहुत सारे combination चलते है, वो आप पे depend करता है, पर 1200 के आसपस से अच्छे keyboard mouse आपको मिल जागा, combination ले सकते हो, बै काफी बार लगा रखा, तो उसकी performance और हो जाती है, जैसे यह बिल्कुल, आपने सही देख रहो, यह वाला graphic card मैंने इस पर एक बड़ लगाया था, 30-60, Tis को तो यह और भी जगा लगाया, इन सब पहर हमने experiment कर रहा है, वो सब चीज़ आप आई बटन पे देख सकते हो, तो कर रहा है, जैसे यह बटने मातरा है, जैसे बटने मातरा है